V की वैल्यू स्टार्टिंग में ई से छोटी होगी या फिर Hello and welcome dear students, my name is samanvay arya, I am studying BTech at NIT Hamirpur. आज की इस वीडियो में हम थर्ड क्वेश्चन की बात करने वाले हैं, तीसरे क्वेश्चन की बात करेंगे जो कि है electric potential से। ठीक है, आने वाली आने वाले जो वीडियोस होंगे उसमें भी हम electric potential के बारे में बात करने वाले हैं और electric potential के जितने भी पास्ट ईयर में आए हुए क्वेश्चंस हैं उन सभी को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने दो क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट का लिंक आ रहा है उससे जाकर देख सकते हैं। ठीक है, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा क्वेश्चन है draw a plot showing a variation of electric potential E, sorry electric field and electric potential V with distance R due to a point charge Q। ठीक है, यानी कहा ऐसा कुछ गया है कि कोई एक चार्ज है हमारे पास Q, किसी एक पॉइंट पर रखा है, लेट से वो पॉइंट हमारा O है, ठीक है, और R distance पर हम कैलकुलेट कर रहे हैं, कोई भी पॉइंट P है हमारा, ठीक है, ये डिस्टेंस हमारी वेरी करेगी। अब इस पॉइंट P पर हम कैलकुलेशंस कर रहे हैं किस चीज़ की, एक तो हमारा E electric field की हम कैलकुलेशंस कर रहे हैं, साथ में हम कैलकुलेशन कर रहे हैं electric potential की। इन दोनों को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। अब देखिए ये जो E है, E हमारा क्या होता है, electric field. Electric field का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स बाय चार्ज। अगर मान लीजिए यहाँ पर आप कोई चार्ज लेते हैं, test charge, small test charge लेते हैं Q, ठीक है, तो उससे जब हम फोर्स को डिवाइड कर देंगे जो भी इन दोनों चार्जेस के बीच में लग रही होगी, Q and Q, capital Q and small q के बीच में जो फोर्स लग रही होगी उसको अगर हम इस चार्ज Q से डिवाइड कर देंगे तो हमारा potential electric field आ जाता है। ठीक है, साथ में अगर हम बात करें V की, तो V क्या होता है, work done divided by Q। ठीक है, जो भी वर्क होगा इनफाइनाइट से इस पॉइंट तक लाने के लिए वो हमारा electric potential होता है at this point P due to charge Q। ठीक है, इसका एक और फॉर्मूला भी होता है one upon four pi epsilon naught Q by R. ठीक है, अब ये यहां पर फॉर्मूला यूज होने वाला है। क्यों यूज होने वाला है, देखो यहां पर हमें हमारे पास है चार्ज Q एंड डिस्टेंस भी है R, और इसके और इन दोनों के वेरिएशन को हमें यहां पर एक ग्राफ में प्लॉट करना है, तो यहां पर ये फॉर्मूले में होना जरूरी है। ठीक है, तो इसलिए हम ये वाला फॉर्मूला इसका कंसिडर करेंगे, इसका ये वाला नहीं करेंगे, प्लस इसका भी ये फॉर्मूला हम कंसिडर नहीं करेंगे। इसके लिए भी हमें दूसरा फॉर्मूला लिखना पड़ेगा और वो होगा हमारा E is equals to, force की वैल्यू क्या होती है, one upon four pi epsilon naught Q into Q upon Q, क्योंकि हम दोनों चार्जेस के बीच में फोर्स की बात कर रहे हैं तो यहां पर आ जाएगा Q into Q upon Q, तो ये हो जाएगा हमारा वन अपॉन नीचे आएगा आर स्क्वायर साथ में। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा क्लियरली लिख देता हूँ, यहाँ पर मेरा आ जाएगा ये Q। ठीक है, ये मेरा हो गया फोर्स जो कि इन दोनों के बीच में लगने वाली है, ठीक है, डिवाइडेड बाय चार्ज Q। तो ये मेरा फॉर्मूला बन जाएगा, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Capital Q upon R square. ठीक है, ये मेरा फॉर्मूला बन जाएगा ई के लिए। अब मुझे इसको और इसको कंपेयर करना है। अब मुझे यहाँ पर एक चीज दिख रही है कि दोनों में जो मेरा क्यू है वो कॉमन है, plus one upon four pi epsilon naught भी कॉमन है, तो मैं इनका फॉर्मूला थोड़ा सा और मॉडिफाई कर देता हूं और इसको ले देता हूं के अपॉन आर स्क्वायर, ये के वन ले लेता हूं अपनी तरफ से और वी का फॉर्मूला लिख देता हूं के वन अपॉन आर. ठीक है, और यहां पर मैं लिख देता हूं कि के वन जो है वो मेरा इक्वल है Q upon four pi epsilon naught के। ठीक है, ये मैं कुछ कंसिडरेशन यहां पर लेकर चल रहा हूं। अब, अब हमें ग्राफ प्लॉट करना है, तो देखिए जरा ग्राफ कुछ इस तरीके से होगा। यहां पर हम दिखाएंगे या तो क्वांटिटी v, ठीक है, सबसे पहले v को ही प्लॉट कर लेते हैं, v को और r को प्लॉट कर लेते हैं यहां पर। ठीक है, फिर हम इन दोनों को ग्राफ को कंबाइन करके एक ग्राफ में लिखेंगे और उससे हम एनालाइज करेंगे कि हमारा कौन सा ऊपर आना चाहिए, कौन सा नीचे आना चाहिए ग्राफ में, मतलब कहाँ पर इन दोनों की सेटलमेंट होगी। तो देखिए यहाँ पर आपका जो ग्राफ होगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा और सेम ही ग्राफ हमारा बनने वाला है किसके लिए, ई के लिए एंड आर, यहाँ पर आर के लिए। ठीक है, यहाँ पर आपको डिफरेंस का पता नहीं चलेगा, इन दोनों के बीच में ही आपको डिफरेंस का यहाँ पर पता नहीं चलने वाला है क्योंकि ये दोनों ग्राफ अलग-अलग बने हैं। अब हमें इन दोनों को कंबाइन करना है। अब बात ये आएगी कि जब हम इन दोनों को लिखेंगे तो क्या एक दूसरे के ऊपर लाइन को आ, मतलब ड्रॉ करेंगे जिससे कि हम ये शो कर पाए कि ई एंड we दोनों हैं जिसका वेरिएशन हो रहा है विद आर, तो ऐसा नहीं है। ठीक है, यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये देखना पड़ेगा कि किसकी वैल्यू कहां पर ज्यादा होने वाली है। ठीक है, तो चलिए इसको प्लॉट कर लेते हैं। तो देखिए यहां पर हम इन दोनों को प्लॉट करने वाले हैं। अब क्योंकि हमें ये पता है कि जो भी हमारा फॉर्मूला है ई के लिए हो या फिर वी के लिए हो, इसमें हमारा ये जो आर है ये नीचे आया हुआ है और हमें जो ग्राफ ड्रॉ करना है वो आर के साथ में करना है ई स्लैश वी का, मतलब इन दोनों में से किसी एक क्वांटिटी का आर के साथ। ठीक है, तो यहां पर अगर आप देख पा रहे हैं तो ये अपॉन में है, दैट मीन्स ये इससे indirectly proportional, sorry inversely proportional है, तो इसलिए यहां पर वन को हमें कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि जब हम वन से छोटी वैल्यू लेंगे, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर अगर मान लीजिए ऊपर चालीस है और मैं नीचे डिवाइड करता हूं इसको दो से, तो मेरी ये जो वैल्यू आएगी वो इस चालीस से कम आने वाली है, यानी कि जो मेरी ओरिजिनल वैल्यू थी इससे ये वाली वैल्यू कम आएगी। ठीक है, लेकिन वहीं पे अगर मैं चालीस को डिवाइड करूंगा पॉइंट नाइन से या पॉइंट फाइव से, ठीक है, तो यहां पर मेरा क्या आएगा, एटी आएगा। और ओरिजिनली मैंने लिया था कितना, आ, यहां पर मैंने फोर्टी लिया था, तो मेरा आया एटी। दैट मीन्स कि अगर मैं वन से छोटी वैल्यू के लिए डिवाइड करता हूं या वन से छोटी वैल्यू से डिवाइड करता हूं तो मेरी जो वैल्यू है वो क्या आती है, बड़ी आती है ओरिजिनल वैल्यू से। तो यहां पर क्या होगा कि जब मैं इस क्वांटिटी की बात करूंगा, ये कोई सम क्वांटिटी के वन आएगी मेरी निकल के, हर बार सेम आने वाली है, तो जब मैं इसको देखूंगा तो ये वन के लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू होगी इसकी, बहुत ज़्यादा वैल्यू। लेकिन जैसे जैसे अगर मैं इसको चार चालीस को ही डिवाइड करता हूँ पॉइंट एट से, तो यहाँ पे 50 आएगा। यानी कि अगर मैं इसको भी इंक्रीज करता हूँ पॉइंट वन से वन तक अगर मैं प्रोसीड करता हूँ तो यहाँ पर मेरी वैल्यू घटती जाएगी, ठीक है, लेकिन वो घटेगी एक क्वांटिटी तक ही, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, मतलब स्टीपली ऐसे बहुत ज़्यादा घटेगी, फिर उसके बाद जैसे ही वन पे वो आएंगे फिर उसके बाद से वो थोड़ा सा आराम से डिक्रीज होगी, ठीक है, उसमें ज़्यादा वेरिएशन नहीं होगा। यहां पर अगर आप देखेंगे तो जीरो से लेके वन तक वेरिएशन काफी होगा, एकदम से नीचे डिक्लाइन होगा। जैसे ही आप थोड़ा सा भी चेंज करेंगे वैल्यू में, थोड़ा सा भी इंक्रीज करेंगे उसको, एकदम से काफी डिक्रीज होने वाली है वैल्यू, ठीक है। लेकिन यहां पे बात आती है ई और वी की, इन दोनों में कैसे डिक्रीज और इंक्रीज होगा, ठीक है, इन दोनों को हम कैसे जस्टिफाई करेंगे कि किसमें ज्यादा होगा किसमें कम होगा, तो इसको जरा देखते हैं। अब ई में हमारा है नीचे आर स्क्वायर, तो मैं जरा यहां पर एक छोटी सी कैलकुलेशन और कर लेता हूं कि 40 को मैं डिवाइड करता हूं पॉइंट वन से तो मेरा आएगा ये 400, ठीक है। अगर मैं 40 को डिवाइड करता हूं पॉइंट वन के स्क्वायर से तो यहां पर मेरा क्या आएगा, यहां पर मेरा आएगा 4000। सिंपल सा रूल है, क्योंकि पॉइंट वन को जब मैं ओपन करूंगा तो ये मेरा क्या बन जाएगा पॉइंट जीरो वन। इसकी दो जीरोज मैं यहाँ पे रिमूव करूंगा, ऊपर दो जीरोज ऐड करूंगा तो ये मेरा बन जाएगा 4000, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं देख पा रहा हूं तो मुझे ये लगा कि भाई अगर आर है, सिर्फ सिंपल आर है तो कुछ क्वांटिटी आएगी, लेकिन अगर मैं उसका स्क्वायर कर दूंगा तो मेरी क्वांटिटी उससे जो पहले आई थी वैल्यू, सिंगल आर की वैल्यू से जो आ रही है वैल्यू, उससे बड़ी आने वाली है। दैट मीन्स कि यहां पर आर स्क्वायर किसके साथ है, आर स्क्वायर है ई के साथ, यानी कि ई की वैल्यू बड़ी होगी कंपेयर टू वी। तो यहां पर वी थोड़ा सा आगे से स्टार्ट होगा, ठीक है, वी हमारा थोड़ा सा आगे से स्टार्ट होगा और ये कुछ ऐसे आएगा यहां तक, ठीक है। अब, अब बात आती है कि आगे क्या होगा, आगे वन से आगे क्या होगा। अगर मैं 40 को डिवाइड करता हूं 2 से तो ऑब्वियसली बात है 20 आएगा, लेकिन अगर मैं 40 को डिवाइड करता हूं 2 के स्क्वायर से तो मेरा 10 आएगा, यानी कि वैल्यू अब घटेगी। पहले क्या हो रहा था, अगर मैं आर का स्क्वायर कर रहा हूं तो वैल्यू बढ़ रही है अगर वो 1 से कम है आर की वैल्यू, लेकिन जब आर की वैल्यू 1 से ज्यादा है तो उस सिचुएशन में मेरा क्या आ रहा है, यहां पर वैल्यू जो है वो डिक्रीज हो रही है जैसे जैसे मैं स्क्वायर कर रहा हूं या जैसे मैं आर की पावर इंक्रीज कर रहा हूं। तो यहां पर हो गया, ये अगर मेरी क्वांटिटी है, इसको ड्रॉ करते हैं हम डॉट से, ठीक है, डॉट से शो करते हैं इसको, ये वी होगा ये ई होगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर ये डॉटेड लाइन ई को शो कर रही है। अब देखो यहां पर जैसे ही मैं 1 से उसको बड़ी वैल्यू लेता हूं, आर की बड़ी वैल्यू आती है 1 से, तो क्या होगा, ई की वैल्यू छोटी होती जाएगी, वो ज्यादा डिक्रीज करेगी। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, इसको लगाऊंगा नीचे ऐसे, वो नीचे तक जाएगी और ये थोड़ा सा इससे ऊपर रहेगी। तो मेरा ओवरऑल ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा। V की वैल्यू स्टार्टिंग में E से छोटी होगी या फिर आ, मतलब कम होगी वैल्यू, इधर होगी। एंड जब मैं बात करूंगा वन से बाद वाली वैल्यूज के लिए तो वहां पर E की वैल्यू नीचे आ जाएगी, E की वैल्यू और तेजी से घटेगी। पहले क्या हो रहा होगा कि जो E की वैल्यू है वो बहुत कम वैल्यू के साथ घटने वाली है कंपेयर टू V, ठीक है। लेकिन जो V की वैल्यू है वो बाद में कम घटेगी, वो पहले ज़्यादा घट रही थी लेकिन बाद में वो कम घटने वाली है, ठीक है। तो ये कुछ हमारा ग्राफ होने वाला है।